दोस्तों, अगर आप भी Virat Kohli और महेंद्र सिंह Dhoni को महान खिलाड़ी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, बीच मैदान में ही Kohli से लड़ पड़े बांग्लादेशी खिलाड़ी ताजुल इस्लाम के साथ बांग्लादेशी कप्तान Shakib अल हसन ने पार की बदतमीजी की सारी हदें तो महेंद्र सिंह Dhoni ने लगाई जमकर फटकार। बांग्लादेश की शर्मनाक हरकत पर महेंद्र सिंह Dhoni ने उन्हें जमकर खरी खोटी सुनाते हुए जो कुछ भी कहा है उनकी बातें सच में सुनकर आपका सीना गर्व से चौड़ा हो जाएगा। तो आखिरकार क्या कुछ कहा Dhoni ने, उनका पूरा वीडियो हम आपको दिखाएंगे। लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि Virat Kohli, महेंद्र सिंह Dhoni और रोहित शर्मा में सबसे बेहतरीन कप्तान कौन है? comment section में comment करके जवाब जरूर दीजिएगा। दोस्तों, भारत और बांग्लादेश के बीच खेले जा रहे दूसरे टेस्ट मैच में भारतीय टीम पूरी तरह से बांग्लादेश पर हावी दिखाई दी और तीसरी पारी में बांग्लादेश की पूरी की पूरी टीम भारतीय गेंदबाजों के सामने महज एक सौ चौवालीस रन की बढ़त बना पाई और अब भारत को जीत के लिए एक सौ पैंतालीस रन चाहिए थे। लेकिन दोस्तों, किसने सोचा था कि इतने छोटे से लक्ष्य का पीछा करते हुए भारतीय पारी ताश के पत्तों की तरह बिखरती हुई नजर आई। जी हाँ दोस्तों, महज उनतीस रन पर ही हमारे तीन बल्लेबाज पवेलियन लौट चुके थे। केवल इतना ही नहीं, Virat Kohli भी मेहदी हसन मिराज की गेंद पर शॉट लगाने के चक्कर में मोमिनुल हक को अपना कैच थमा बैठे और जिसने भारतीय टीम को हिलाकर रख दिया। महज एक रन बनाने वाले Virat Kohli के बाद बांग्लादेश के खिलाड़ियों की खुशी का ठिकाना नहीं रहा और वो पूरे मैदान में दौड़ दौड़ कर जश्न मना रहे थे। लेकिन इसी खुशी में बांग्लादेशी खिलाड़ी ताजुल इस्लाम ने Virat Kohli को अपशब्द कह दिया। जी हाँ दोस्तों, ताजुल इस्लाम की ये अभद्रता Virat Kohli से बर्दाश्त नहीं हुई और वो गुस्से से आग बबूला हो गए और बांग्लादेशी खिलाड़ियों पर टूट पड़े। लेकिन जहां कप्तान होने के नाते Shakib अल हसन को मामले को शांत करना चाहिए था, वो भी Virat Kohli से जुबानी जंग करने लगे और अंत में अंपायर को बीच बचाव करने के लिए आना पड़ा और मामले को लगभग संभालना पड़ा। तब जाकर Kohli पवेलियन लौटे। लेकिन Kohli का गुस्सा सातवें आसमान पर था क्योंकि बांग्लादेशी खिलाड़ियों ने एक बार फिर से क्रिकेट को शर्मसार कर दिया था। Kohli और उनके बीच जमकर बवाल हुआ और देखते ही देखते ये घटना पूरी तरह से वायरल हो गई। हर कोई बांग्लादेश की इसके लिए आलोचना कर रहा है, लेकिन इन्हीं सबके बीच में भारत के महान कप्तान महेंद्र सिंह Dhoni का भी बयान सामने आया। जी हाँ दोस्तों, Dhoni ने इस घटना पर रिएक्शन देते हुए कहा है कि खिलाड़ियों में अग्रेशन होना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है, लेकिन इसकी एक हद होती है। बांग्लादेश ने ये कोई पहली बार नहीं किया है, लेकिन इस बार तो पानी सर के ऊपर चला गया है। Virat Kohli बिल्कुल सही थे और अंपायर को इसके खिलाफ कड़ा एक्शन लेना चाहिए। मैं बी सी सी आई और आई सी सी से भी अपील करना चाहूंगा कि इस मुद्दे पर गहराई से जांच करें और जो भी हो इसके जिम्मेदार उसके खिलाफ कड़ा एक्शन लेना चाहिए। हम इस खेल की तौहीन बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं और दोबारा बांग्लादेश ऐसी हिम्मत ना करे, अन्यथा दोबारा उन्हें इसका परिणाम भुगतना पड़ेगा। तो दोस्तों, महेंद्र सिंह Dhoni भी बांग्लादेश पर बेहद नाराज हैं, लेकिन आपको क्या लगता है कि बांग्लादेशी खिलाड़ियों के खिलाफ कड़ा एक्शन होना चाहिए या फिर नहीं? comment सेक्शन में comment करके जरूर बताइए और ऐसी ही खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए।